नमस्कार मित्रों, आप सभी लोगों का स्वागत है। जी है मेरे study4career YouTube platform में। फिलहाल सोशल वे पे आपको शिक्षा भर्ती प्रक्रिया से संबंधित और खासकर UP TET, C TET, H S S C, N S S C, G D S S C, C G L से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी आपको शेयर करी जाती है। अगर आप लोगों को तैयारी करनी, प्रिपरेशन करनी UP TET, super TET, C TET की, तो आप अपने मेरे इस चैनल को विजिट कर सकते हैं। ये आपका अपना चैनल है, अभी सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को अभी क्लिक करिए। खासकर शिक्षा भर्ती प्रक्रिया से संबंधित महत्वपूर्ण पल पल की खबरों से भी आपको यहाँ पर अपडेशन करी जाती है, आपके साथ कम्युनिकेट करा जाता है। फिलहाल आज आपको इस वीडियो सेशन में मुझे बतानी है उनहत्तर हज़ार खुशखबरी। जी हाँ, शिक्षामित्र TET और वेटेज मामले पर नई शिक्षा नीति की क्या निर्णय आए हैं, इस पर क्या जो है मंत्रणा करी गई है और इस पर क्या भी नोटिफिकेशन आया है, इसकी सारी जानकारी अभी देखिएगा और वीडियो के अंतिम तक मेरे साथ बने रहिएगा, सारी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। अभी देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपके आपके साथ मैंने शेयर करनी है, आपको बतानी है। और वहीं पर बारह हज़ार चार सौ साठ जिला वरीयता मामला जो कि जिसकी जिसकी बहस कल लखनऊ हाईकोर्ट में हुई थी। फिलहाल कल शाम को मैं आपको इसको इस न्यूज़ से अपडेट नहीं कर पाया because मेरे पास थोड़ा समय अभाव था, तो इस वजह से मैंने आपको आज मॉर्निंग में जो है टुडे मॉर्निंग में आपके साथ मैं कम्युनिकेट कर रहा हूँ, जिसकी बहस आज भी होनी है, यानी कि बारह चार सौ साठ जिला जिला वरीयता मामला आज भी लखनऊ कोर्ट में होनी है। कल क्या हुआ इसकी भी वाकया बताऊँगा और आज क्या होने की संभावना है, क्या आशंका जताई जा रही है, ये भी जानकारी आपको मैं दूंगा। फिलहाल अभी आपको ये बता दूँ कि CTET O M R sheet जारी कर दी गई है, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, और आप लोग अभी तक आप अभी तक अगर आप लोगों ने अभी जो अपने CTET O M R sheet को डाउनलोड नहीं किया तो आप C TET dot N I C dot in को वेबसाइट को विजिट करिए, इस यू आर एल को, और अपने ओ एम आर सीट को डाउनलोड करें। और वहीं पर आप जो है CTET के प्रश्नों पर भी अगर आपको किसी प्रश्न पर आपत्ति है तो आप छब्बीस जुलाई तक आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, यानी कि छब्बीस जुलाई अंतिम तारीख है, लास्ट डेट है। आप जो है C TET dot N I C dot in के माध्यम से, इस लिंक के माध्यम से ही, इस लिंक के थ्रू आप अपनी आपत्ति जो है दर्ज करा सकते हैं। अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है, कोई समस्या है किसी प्रश्नों को लेकर, हाँ, लेकिन आप प्रश्न जब दर्ज कराएंगे तो इसमें आपको चार्ज भी देना पड़ेगा। चलिए सारी जानकारी मैं आपको देता हूँ अभी। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि लखनऊ हाईकोर्ट जिला वरीयता केस बारह चार सौ साठ शिक्षक भर्ती कल की अपडेट। फिलहाल कल जो एक घंटे से अधिक बहस हुई, जिसमें याची के वकील श्री अनिल तिवारी जी ने बहस करी। उन्होंने जिला वरीयता के नियम की वैधता यानी कि वैलिडिटी पर प्रश्न चिन्ह लगाते हुए पंद्रह हजार भर्ती, सोलह हजार चार सौ अड़तालीस भर्ती एवं बारह हजार चार सौ साठ भर्ती से संबंधित तथ्यों से कोर्ट को अवगत कराया। और वहीं पर इस केस पर यानी कि आज भी फ्रेश केस के बाद सुनवाई फिर से जारी कंटिन्यू रहेगी और आज देखना है क्या होता है। और वहीं पर पहले याची के वकील बहस करेंगे, आज जो याची के वकील है ना, पहले तो वो बहस करेंगे, वो अपना पक्ष रखेंगे। उसके बाद तत्पश्चात बारह हज़ार चार सौ साठ भर्ती में कार्यरत शिक्षकों की ओर से लखनऊ हाईकोर्ट के सबसे प्रतिष्ठित अधिवक्ता श्री एल पी मिश्रा जी सभी अधिवक्ताओं के सबमिशन के बाद आखिर में बहस करेंगे। यानी कि आज बहुत बड़ी बहस होने वाली है। जी हाँ, क्योंकि आज यहाँ पर सबमिशन के बाद एट लास्ट एंडिंग पॉइंट पर लास्ट में आखिर में जो है एलपी मिश्रा जी बहस करेंगे। और आप बता दें कि एलपी मिश्रा जी अगर बहस में आ गए, अगर आज उन्होंने बहस कर लिया तो कुछ न कुछ आज कंक्लूजन या निष्कर्ष जो है जरूर निकलेगा इस जिला वरीयता बारह चार सौ साठ भर्ती मामले में। और वहीं पर नई शिक्षा नीति में शामिल किए जाएं शिक्षा मित्र। जी हाँ, टी टी ई यानी कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट पास शिक्षा मित्रों को उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में वेटेज देकर मौका दिया जाए तथा इन्हें नई शिक्षा नीति में स्थान दिया जाए। फिलहाल रविवार को अनिल, अ, अनीता तिवारी, हृदय दुबे, प्रभाकर सिंह, अजीत दीक्षित, मुकेश सिंह एंड पंकज शर्मा, जयदीप दिवाकर व रामबरन राजपूत ने सांसद सुब्र-, सुब्रत पाठक को जो अपना ज्ञापन सौंपा। वहीं पर शिक्षा मित्रों ने बताया कि उनको एक लाख सैंतीस हजार पदों पर शिक्षकों की भर्ती सुप्रीम कोर्ट के फैसले से खाली हुए पदों पर क्रमागत दो चरणों में होनी थी, जिसमें शिक्षा मित्रों को वेटेज के आधार पर भर्ती करने के निर्देश दिए गए थे और सरकार ने शिक्षा मित्रों को दो दशमलव पाँच अंक प्रतिवर्ष और अधिकतम पच्चीस अंक प्रतिवर्ष वेटेज देने का फैसला लिया गया था। और इसके बाद भी पहले चरण की यानी कि अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में प्रदेश में TET पास सत्ताईस हजार शिक्षा मित्रों में केवल तकरीबन आठ हजार लोग ही चयनित हो पाए थे। और वहीं पर दूसरे चरण में बात करी जाए जिसकी भर्ती अभी अभी चल रही है, अभी पेंडिंग में है, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में परीक्षा के एक दिन बाद अधिकारियों ने बगैर वेटेज दिए ही शिक्षा मित्रों को बाहर कर दिया, बाहर का रास्ता दिखा दिया। और यह मामला अभी फिलहाल हाईकोर्ट में चला गया है, इसलिए इसमें कटाव जारी कर शिक्षा मित्रों को मौका दिया जाए। इन्होंने ऐसा जो है ज्ञापन सुब्रत पाठक अपने सांसद को दिया है। फिलहाल बता दूं आपको उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती प्रक्रिया जिसकी सुनवाई खंडपीठ लखनऊ हाईकोर्ट डबल बेंच में कटाफ मुद्दे को लेकर दो अगस्त को होनी है। वहीं पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने भी डबल बेंच में भी कटाफ मुद्दे को लेकर जो उन्नीस अगस्त को तारीख मुकर्रर यानी कि निर्धारित करी, कंफर्म करी है। फिलहाल दो अगस्त की सुनवाई में बता दूं एजी सर यानी कि गवर्नमेंट एडवोकेट जो है उपस्थित होने की, उनकी जो है उपस्थित होने की आने की पूरी आशंका जताई जा रही है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ जो भी साठ पैंसठ कटाफ समर्थक अभ्यर्थी हैं लीगल टीम के, वो सभी लोग सीएम ऑफिस यानी योगी आदित्यनाथ से मुलाकात करने के बाद तत्पश्चात ये उन्होंने जो है निर्णय लिया है कि हम एजी सर को जो है जरूर उपस्थित करवा के ही रहेंगे और दो तारीख को निष्कर्ष निकलवा कर रहेंगे उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती कटाफ मुद्दे को लेकर। और वहीं पर आपको ये भी बता दूं कि CTET की आंसर की और O M R answer sheet दोनों जारी कर दी गई। फिलहाल सवालों के जवाब पर उम्मीदवार जो है छब्बीस जुलाई तक अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी कि सीबीएसई ने केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि CTET की आंसर की और O M R sheet answer की जारी कर दी है। अगर आप लोगों ने अभी तक डाउनलोड नहीं करे तो बोर्ड की आधिकारिक website C TET dot N I C dot in से उम्मीदवार इन्हें डाउनलोड भी कर सकते हैं। फिलहाल आंसर शीट देखने के बाद छब्बीस जुलाई को रात को बारह बजे तक किसी भी सवाल के जवाब पर आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, परंतु एक यहाँ पर कंडीशन यानी कि एक प्राइवेसी, प्राइवेसी ये है कि आपको प्रति सवाल आपत्ति दर्ज कराने के लिए उम्मीदवार को एक हज़ार रुपये फीस भी देनी होगी, आपको चार्ज भी देना होगा। यूपी TET नहीं वो फ्री ऑफ कॉस्ट है। जी हाँ, आपत्ति सही पाए जाने पर फीस की वापसी फिलहाल आपकी हो जाएगी। अगर आपके जो प्रश्न है, आपकी जो आपत्ति है, अगर वो वैलिड होती है, वो सही होती है, वैध होती है, तो आपकी फीस तुरंत जो है ये वापस कर दी जाएगी। वहीं पर सीबीएसई बोर्ड प्रबंधन के मुताबिक उम्मीदवार क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड से फीस भी जमा कर सकता है। हालांकि यह फीस वापस नहीं होगी। फिलहाल उम्मीदवार के सवाल के जवाब पर जताई गई आपत्ति यदि विशेषज्ञों द्वारा सही निकलती है तो नियमों के तहत उसे फीस वापस कर दी जाएगी और इसलिए उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे अपने क्रेडिट या डेबिट कार्ड से फीस जमा कराएं। और इसका उद्देश्य यह है कि यदि उम्मीदवार की आपत्ति सही निकलती है तो डेबिट या क्रेडिट कार्ड पर संबंधित धनराशि वापस लौटाई जा सकेगी। फिलहाल साथियों, इस वीडियो सेशन में इतनी ही जानकारी, अगले की जानकारी बने रहिएगा। जो आज बारह हज़ार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती संबंधित जो आज कोर्ट में, लखनऊ कोर्ट में बहस होनी है, अगर आपको उसकी अपडेट रहनी है उस न्यूज़ से, आज को मैं आपसे लाइव करूंगा लखनऊ हाई कोर्ट से। जी हाँ, आप हमारे study for career YouTube platform के सोशल वे को हाई कोर्ट खुलेगी दस बजे, उसके बाद से आप कंटिन्यू प्रत्येक थर्टी मिनट के बाद आप विजिट करते रहिएगा। सारी अपडेशन मैं आपको आज वहाँ से लाइव करूंगा, दिखाऊंगा आखिर वहाँ पर आज वाकया क्या हो रहा है जिला वरीयता मामले को लेकर।